हेलो दोस्तों, welcome back to Healthy Gyan YouTube channel. दोस्तों, अगर आपका न्यूबॉर्न बेबी है और रात को बहुत ज़्यादा रोती है तो इस वीडियो को ध्यान से देखना। आपको मैं इन तीनों जो देख रहे हो बॉस बॉस ये जो है मल्टीविटामिन मल्टी मिनरल ड्रॉप्स, इसके रिव्यू करूंगा। और किंडरजाइम आपको पता ही है, विटामिन डी थ्री ये क्यों क्यों आपके बच्चे को देना चाहिए, इस वीडियो में पूरा बताऊँगा, तो इस वीडियो को ध्यान से देखना। तो दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट करता हूँ, जो वीडियो देख रहे हो आपको इसी खुशी में वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से आपको सब्सक्राइब करके इसके साथ जो बेल है या ऑल वाला बेल पे आपको दबा के रख देना है। और जो वीडियो देख रहे हो दोस्तों, सिंपली आपको comment बॉक्स में यहाँ पे इसके रिलेटेड जो भी सवाल करना है आप हमें comment बॉक्स से सवाल कर सकते हो। तो दोस्तों, अभी बात करते हैं यहाँ पे सबसे पहले देखो जो किंडरजाइम देते हैं, आपको मैं बता एक बात बता दूँ, अगर आपका बच्चा अगर सिर्फ माँ का दूध पीता है तो कभी रात को नहीं रोएगी। अगर माँ का दूध के अलावा और भी जैसे लैक्टोजन, नान, इस तरह का जो भी है, जैसे मिल्क पाउडर होता है, वो आप पिलाते हो ना, तब आपका बच्चे का रात को ज़्यादा गैस हो जाता है और एसिडिटी होता है, जिसकी वजह से आपका बच्चा ज़्यादा रोती है। तो उस टाइम जो है आपको हर रोज़ आपको पिलाना है ये किंडरजाइम ड्रॉप्स, जो कि अक्सर डॉक्टर देते हैं बच्चे को न्यूबॉर्न बेबी के लिए। और अगर आपका न्यूबॉर्न बेबी है तो इसमें लिखा भी है डोजेस कितना है, देख सकते हो, जो कि बिलो सिक्स मंथ, अगर सिक्स मंथ के नीचे है तो ज़ीरो पॉइंट फाइव एम एल या तो आ, आप ज़ीरो पॉइंट थ्री एम एल दे सकते हो, आपके नए बॉर्न बेबी है तो थ्री टाइम्स दे सकते हो, लेकिन थ्री टाइम्स देने का ज़रूरत नहीं है, रात को दो रोज़, तो आपका बच्चा जो है रात को नहीं रोएगा, क्योंकि गैस एसिडिटी जो होता है वो दूर हो जाता है, वो भाग जाता है। और यहाँ पे इसके अंदर आपको मिलता ही है, देख सकते हो ये ड्रॉप मिलता है ज़ीरो पॉइंट थ्री एम एल का, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ होता है, ये देखो देख सकते हो zero point two, zero point three M L इतना तक देना है आपको, ये देखो, ठीक है। और ये इतना देके आपको रोज़ पिलाना है, फिर आपका बच्चा रात को कभी नहीं सोएगा, कभी नहीं रोएगा। और यहाँ पे देख सकते हो इसका प्राइस जो है सिर्फ एक सौ सत्रह रुपया। और दूसरा है विटामिन डी थ्री, जो कि दोस्तों विटामिन डी थ्री ये है कि आपके बच्चे के शरीर पे जो विटामिन डी थ्री का कमी है वो ये पूरा करते हैं। विटामिन डी थ्री जैसे कि धूप या ऐसे कोई बीमारी होता है उससे भगाते हैं, तो ये आपको विटामिन डी थ्री आपको देना है। और यहाँ पे इस यूजेस है, देख सकते हो, जो कि यहाँ पे यूजेस है कितना देना है, यहाँ पे देखो आपको यहाँ पे देख सकते हो कितना देना है, ज़ीरो पॉइंट थ्री एम एल। और फिर यहाँ पे बॉश ये जो कि मल्टी विटामिन है और मल्टी मिनरल ड्रॉप्स, ये भी बहुत ही ज़रूरी है, फिफ्टीन एम एल का है। और यहाँ पे इसका प्राइस है फिफ्टी फोर रुपीज़। और यहाँ पे देख सकते हो डोजेस कितना देना है, ये भी ज़ीरो पॉइंट थ्री एम एल। लेकिन दोस्तों आपको यहाँ पे ये क्या क्या ज़रूरत है देख सकते हो, हेल्थ सप्लीमेंट, एनर्जी कितना मिलता है, कार्बोहाइड्रेट, फिर total sugar, added sugar, protein, fat, सब कुछ यहाँ पे ये बहुत ही ज़रूरी है। ये जो बॉस का मल्टी विटामिन मल्टी मिनरल ड्रॉप्स, ये बहुत ही ज़रूरी है, आपके बच्चे को पिलाना है, तब जो है आपके बच्चे को ताकत आएगा और रोएगा नहीं और ज़्यादा खाएगा, ठीक है। और अभी मैं बता दूं दोस्तों, ये तीनों जो है किसी भी मेडिकल शॉप में मिल जाता है, लेकिन आपको ये पिलाने से पहले आपके बच्चे को आप एक अच्छा डॉक्टर का सलाह ज़रूर ले लेना, ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो, और डॉक्टर जो बोलते हैं आपको वही करना है।